इस वीडियो में हम बात करेंगे आप सभी के बच्पन की वन आफ दी फेवरेट मूवीज में से एक शॉलिन शॉकर से जोड़े कुछ अन्नोन इंटरस्टिंग फैक्ट्स और इसके बॉक्स ओफिस पर्फॉर्मेंस के बारे में तो इस वीडियो को देखते रहिए और चैनल क को सब्सक्राइब करिए अगर आप भी एक फुटबॉल लवर है और आपने भी इस मूवी को देखकर कभी न कभी एक बर फुटबॉल खेलने की इच्छन ना आई हो तो ऐसा होना इंपॉसिबल सा लगता है क्योंकि इस फिल्म में हमें गेमिंग के साथ साथ कुमफू का भ शॉलिन शॉकर ये हॉलिवुड की कॉमेडी एक्शन फिल्म थी और इस मूवी को रिलीज किया गया था 12 जुलाई 2001 को इस मूवी में हमें में लिट कास्म नजर आए थे जाओं विंग, एंजी मैन टैट, डैनी चैन, पैट्रिक से, सिसीलिया चॉंग, वोंग येट फेई, लाम चिंचुंग, टिन कैमान, मो मिलीन, मिन हुन फंग और स्टिफन चाउं और इस मूवी को लिखा और डैरेट किया था स्टिफन चाउं ने, जिन्हों ने इसके बाद कई माइंड ब्लूइं कॉमेडी फिल्मों को डैरेट किया है, जिसमें कुम्फू हसल, किंग अफ अर्मीड, जनी टू दा वेस्ट और सीजी सेवन जैसी बहतरीन फिल्में शामिल है, इस मूवी का बजट रखा गया था 10 मिलियन यूज डॉलर और इसमें बॉक्स ऑफिस पर 42 मिलियन यूज डॉलर का बिजनेस किया था, और ये एक सुपर हिट फिल्म साबित हुई थी, ल पारिजन में कम बजट की होती है, और कम कलेक्शन कर पाती है, लेकिन अगर कोई फिल्म अपने लागत से ज्यादा कलेक्शन कर ले जाए, तो वो successful और super hit film की लिस्ट में शामिल हो जाती है, और एगर इस फिल्म के कलेक्शन को इसके बजट से बजट से उपईर किया जाए, और आप बात करते हैं इस फिल्म से जड़े कुछ unknown और interesting facts के बारे में जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं Fact No.1 फिल्म देखने में भले ही एक new concept और बेस लगती है लेकिन इस फिल्म का idea कहीं और से inspire था Well, Stephen Shaw ने एक interview में बताया कि उन्हें इस फिल्म का idea एक Japanese animation series Captain Subasha से आया था जिसे 1981 में टेली कास्ट किया जाता था जो एक football theme पर बेस था और ये series Japan के साथ साथ Hong Kong में भी काफी famous हुआ और उन्होंने बताया कि इस फिल्म के plot के लिए उन्होंने football theme को कुमफू के साथ add करके इस फिल्म को ready किया था Fact No.2, फिल्म के shooting तो complete हो गई थी लेकिन इसके release होने में काफी मुश्किले आ रही थी और ये फिल्म चाइना और अमेरिका में release नहीं हो पाई थी अचली चाइना ने इस फिल्म के release पर ban कर दिया था क्योंकि इस फिल्म के director Stephen Shaw ने इस फिल्म के certification मिलने से पहले ही इस फिल्म को Hong Kong में release कर दिया था और इस बास से नाराज होकर Chinese government ने इस फिल्म के theater release, DVD और VCD सभी पर ban लगा दिया था और दूसरी दरफ इसके American English dubbing ना होने की वज़े से मेरा Max Company इस फिल्म को अमेरिका में release नहीं कर पा रही थी और American Film Industry को कोई fix date नहीं दे पा रही थी जिस वज़े से ये फिल्म अमेरिका में भी release नहीं हो पाई और दो साल बाद इसके English dubbing को DVD और internet के थुरू अमेरिका में sale किया गया था और इन्हीं सभी reason की वज़े से ये फिल्म box office पर अच्छा performance नहीं कर पाई थी Fact No.3, फिल्म को कई languages में dub किया गया था जिसमें Italian, Russian, English और Hindi language शामिल थी और इस फिल्म को English में किसे dubbing artist नहीं बलकि Stephen Shaw ने खुट डब किया था जिसके लिए उन्होंने चार मेने तक English speaking का course किया था और इसके Italian version के लिए real के Italian football playerों से डब करवाए गया था जिसमें Italy के famous football players Vincent Candela, Marco Delvichow, Angelo Parigi और Damiano Tomasi जैसे players शामिल थे पूरी फिल्म football sports पर बेश थी और जब ये बाद Puma Company को पता चली तो उन्होंने इस फिल्म को sponsor करने का सोचा और इस फिल्म ने भी Puma Company का भरभर के promotion किया था और फिल्म में दिखाये गए सभी players जितने भी shoes पहनते हैं वो सभी Puma brand के थे यहां तक कि Stephen Shaw के दिखाये गए फटे पुराने जूते भी और इसके साथ ही सभी track suits और टी-shirt ये सभी Puma Company की डिजाइन की हुई थी और फिल्म के एक scene में जब Stephen Shaw फुटबॉल को किक मारते हैं तो इस फुटबॉल का VFX screenshot भी Puma brand के logo जैसे दिखाये गया था Fact No.5 फिल्म के एक scene में दिखाये जाता है कि कुछ लड़कियां face पर नकली mustache लगा कर male football player की तरह game को खेलती हैं ये scene देखने में तो काफी funny लगता है लेकिन इस scene का idea Stephen Shaw की ही 1996 में आई film Forbidden City Cop से copy किया गया था जिसमें कुछ लड़कियां नकली mustache लगा कर fight करती है Fact No.6 फिल्म में जितने भी actor काम करते हैं इन सभी के जोड़ी इतनी hit हो जाती है ये Stephen Shaw की आने वाली सभी filmों में अक्सर नजर आने लगे थे और इन सभी ने इस film के बाद भी एक साथ screen share किया था जिसमें Stephen Shaw, Lam Chin Chung और Danny Chan 2004 में आई कुफू हसल में एक साथ काम करते नजर आये थे और Danny Chan जो इस film में गोल कीपर का रोल प्ले करते हैं और Bruce Lee जैसे लगते हैं इस film के बाद उन्हें कई TV स्रीज और फिल्मों में Bruce Lee के रोल के लिए ओफर आने लगे थे जिसमें वो 2007 में आई TV सिरीज The Legend of Bruce Lee में और 2015 में आई Ip Man 3 मूवी में Bruce Lee के रोल में नजर आये थे ये फिल्म होंग कॉंग कॉंग की सबसे पहली फिल्म थी जिसने होंग कॉंग बॉक्स ओफिस पर 60 मिलियन होंग कॉंग डॉलर की कमाई के साथ नया रिकॉर्ड क्रेट किया था और ये रिकॉर्ड 2004 तक कायम रहा लेकिन 2004 में स्टीफन शौ की ही आई फिल्म कॉंफू हसल ने इस फिल्म का रिकॉर्ड तोड दिया था जिसने 70 मिलियन होंग कॉंग डॉलर का कलेक्शन करके न्यू बॉक्स ओफिस रिकॉर्ड क्रेट किया था फैक्ट नमबर 8 फिल्म का नाम शौलिन शौकर होता है लेकिन मीरा मैक्स प्रडॉक्शन कंपनी इस फिल्म का नाम चेंज करके कुछ और करने वाली थी एक्चिलिए जब इस फिल्म की इंग्लिश डबिंग की जा रही थी तो डबिंग स्क्रिप्ट में इस फिल्म का नाम बदलकर कुम्फू सौकर रखा गया था और स्टीफन शौकर को इसी नाम को फिल्म में डब करने के लिए फोर्स करने लगे थे लेकिन स्टीफन शौकर ने इसके लिए मना कर दिया था जिसमें फुटबॉल की VFX scene और कई simulation scene सामिल थे और इसके साथ ही फिल्म में दिखाये गए कई bullet time shot scene means freeze before action वाले जैसे सभी scenes को दो motion camera से shoot किया गया था जो उस time की technology के हिसाब से एकदम नई थी और इस type का action हमें सरिफ 1999 में आई The Matrix movie में देखने को मिला था आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और आपको इस फिल्म का कौन सा interesting fact पसंद आया प्लीज हमसे comment में जुरू share करें और अगर इस फिल्म को लेकर मैं कोई अपना personal और dangerous experience शेर करूँ तो इस फिल्म को देखने के बाद मैंने football खरीदा था और उसे इतनी जोड से पहली की कमारी थी कि सामने वाले अंकल की कार का शिशा तूड़ गया था और अगर आपका भी कोई personal experience हो तो comment section में हमसे शेर कर सकते हैं तो इस वीडियो को like करिए और channel को subscribe करिए ताकि हम आपके लिए आगे कुछ इसी तरह movies के interesting facts लाते रहें Thank you